अलो फ्रेंट्स में नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने शैनल सुप्रभात 87 पर आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम लोग लेशन नमर 7 पढ़ने वाले हैं जो रेंबो क्लास 7 की 7 लेशन की भुक है उसको आज हम लोग पढ़ने वाले 7 लेशन की जो है उसका हम लोग आज हिंदी अनुबाद पढ़ने वाले हैं फ्रेंट्स एक बात मैं बता दूँ कि इसके पहले की जितने भी क्लास 7 की लेशन्स है उनका मैंने हिंदी अनुबाद और उनके कोस्तानाशर को अप्रोड कर दिया है और अब तक आप लोगों ने उन्हें नही देखा और देखना चाहते हैं तो आप हमारे वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर के वहां से आप रेंड़ो क्लास 7 की निव बुक पर क्लिक करेंगे तो वहां से आपको सारी हिंदी अनुबाद और आपको उनके क्वेसनाशर मिल जाएंगे तो चलिए फ्रेंट्स बिना दे जानी है वो सुरू है देखिए once upon a time एक समय की बात है there was a king एक राजा था who lived in a place on the bank of a river जो नदी के किनारे एक महल में रहता था ठीक ना place का मतलब होता है महल तो एक बार की बात है एक राजा नदी के किनारे एक महल में रहता था he was unhappy वह खुश नहीं था because क्योंकि the people of his kingdom क्योंकि उसके राज दर्बार के लोग kingdom का मतलब होता है राज पाट ठीक ना तो यह कहानी काफी असान है तो देखिए friends यह उपर मैं बता रहा था कि उपर की जितनी भी यह लाइने हैं यह जो दो लाइने हैं वो काफी असान है तो इसलिए मैंने इन्हें डिटेल में बताने की कोशिस नहीं की तो चलिए यहाँ पर राजा खुश नहीं थे क्योंकि because क्योंकि the people of his kingdom क्योंकि उनके राज दर्बार के लोग were irresponsible वो गैर जिम्मेदार थे ठीक ना जो राजा थे जो एक जिम्मेदार राजा थे उनके दर्बार के जो लोग थे वो गैर जिम्मेदार थे वो अपनी जिम्मे चैरियोट है चैरियोट का मतलब होता है रत हर समय वह अपने रत से बाहर जाया करते थे he used to see stones and rubbish lying on the roads और वह देखते थे कि सडक पर पत्थर और कबाड यहाँ पर देखिए यह रबिष जो आपको दिखाई दे रहा है रबिष का मतलब होता है कूड़ा यह कबाड ठीक ना तो जब कभी भी वह अपने रत से बाहर जाया करते थे तो वह देखते थे कि सडको पर पत्थर या कूड़ा या कबाड जो है lying मतलब पड़ा हुआ था अब देखिए every time हर समय he used slide to his boat वह अपने boat से मतलब boat का मतलब नाव से हर समय वह अपने नाव से भी घूमने जाया करते थे फांड वह पाते थे the river was very dirty कि नदी जो है बहुत ही गंदा था जब कभी भी हो मतलब हर समय जब नदी से होते हुए मतलब boat पर बैट करके जब नदी के रास्ते जाते थे तो वह देखते थे कि नदी भी बहुत गंदा था अल्स इस प्रकार अल्स का यूज़ वहाँ पर किया जाता है जब कोई दुख हो तो आहा भरी दुख में वो क्या कर रहे हैं वाय क्यों are my people so irresponsible he managed वह जो है आहा भरते हैं और कहते हैं कि ओ हमारे राज दरबार के लोग हमारे हां के लोग इतने गर जिमेदार कैसे हो सकते हैं why do they not keep the roads clean वो सड़क को साब सुतरा क्यों नहीं रख सकते हैं he thought उन्होंने सोचा for a while and said एक पल के लिए उन्होंने सोचा और कहा I must teach them a lesson मुझे एक उन्हें जो है सीख सिखानी होगी मुझे एक उन्हें पार्ट सिखाना होगा ठीक ना राजा जो है जब यह सारी बातों को देखते हैं तो वो कहते हैं कि मुझे अब अपने लोगों को एक पार्ट सिखाना होगा तब ही जाकर वो साइद अपनी जिमेदारियों को समझ पाए वन नाइट तो इसी लिए जो है एक रात ही टूक ही टूक ही टूक बैग ऑफ गोल्ड कोई एक रात वह एक सोने की बैग लेकरके यहां पर देखिए यहां से यहां तक मैं समझा दूँ साइद आप लोगों को समझने में और सुविधा होता हूँ तो वन नाइट एक रात लिए हुए बैग ऑफ गोल्ड कोईन विद इम विद इम का मतलब होता है वो अपने साथ ठीक ना तो वो अपने साथ एक रात सोने से भरे हुए बैग के सिक्को को ले कर जाते हैं देखिए तुक का मतलब होता है लिए हुए बैग ऑफ गोल्ड का मतलब होता है सोने के सिक्के ठीक ना तो सोने के सिक्के का बैग अपने साथ लिए हुए ही वेंट वा जाते हैं तो दा में रोड में रोड पर ठीक ना हिज वजीर, उनका जो वजीर था, वाज अल्सो विथेम, वह भी उनके साथ था, ही सा, उन्होंने देखा, ए पिट इन दे मिडिल आफ दे रोड, उन्होंने सड़क पर एक बड़ी सी गड़े को देखा, मिडिल का मतलब रहता है, बीच में या मद्धे में, तो सड़क के बीच में मद्धे में, उन्होंने एक गड़े को देखा, he put the gold coin in it उन्होंने gold coin को मतलब सोने की सिक्के को जो है इसके अंदर put कर दिया then the king तब राजा और वजीर और उसके साथ जो वजीर थे covered pit with a big stone उस pit को मतलब उस गड़े को covered कर दिये covered का मतलब सबी लो जानते हैं कि covered का मतलब होता है धक देना तब राजा और वजीर मिल करके उस गड़े को धक देते हैं with a big stone एक बड़े से पत्थर से ठीक ना तो एक बड़े से राजा और उनके जो वजीर थे वो लोग क्या करते हैं उसको धक देते हैं next day अगले दिन a man come along a road ठीक ना यहाँ देखे अगले दिन a man come along the road एक दिन एक आदमी मतलब उसके अगले दिन एक आदमी अकेले आ रहा था in his cart अपने ठेला गाड़ी के साथ which was full of call जो की कोईले से भरा हुआ था कोल का मतलब होता है कोईला इसा a big stone उसने एक बड़ा पत्थर देखा in the middle of the road सडक के मद्य में या बीच में but he was not worried about it लेकिन वह देख करके इसको चिंतित नहीं हुआ घबडाया नहीं ठीक ना क्योंकि वहां के जो लोग थे वह पहले से irresponsible थे गयर जिम्मेदार थे तो उसने इस पत्थर को जब देखा कि वह सडक के बीचों बीच में तो देख करके वह बिल्कुल नहीं घबडाया तब देखे क्या होता है he drop his card around the stone तब वह क्या करता है अपनी card को अपने ठेला गाड़ी को टांगा को जो है उस पत्थल के बगल के तरफ से ठीक ना या देखे around the stone उस पत्थल के बगल के तरफ से अपने ठेला गाड़ी को जो है उसका जो कुछ भी गाड़ी है उसको जो है वो लेकर के चला जाता है पर उस पत्थर को नहीं हटाता है then another man तब ही दूसरा आदमी come along अकेले आता है with a flock of sheep भेडों की जूंड के साथ and gods और बकरियों की जूंड के साथ यानि भेडों और बकरियों के जूंड के साथ एक आदमी और आता है the man did not pay attention to it drop his flock around the around other side of the stone तो जो ये आदमी था उसने भी जब इस पत्थर को देखा तो उसने भी इस पर कोई attention नहीं दिया उसको हटाने के बारे में कोई बात नहीं सुचा अपने मन में और वो भी इसके बगल से ही अपने भेडों को बकरियों को वहां से लेकर के चला गया तो मैं फिर से पता दू the man did not pay attention attention का मतलब ध्यान देना तो उस आदमी ने इस पर ध्यान नहीं दिया to it इस पर ध्यान नहीं दिया and drop his flock around the other side और अपनी इस जुंड को मतलब भेडों और बकरियों की जुंड को उस other side of the stone पत्थर के दूसरे बगल से वहां लेकर के चला गया तो अब देखिए many other people इसी तरह से बहुत अन्य सारे लोग also passed along the same road उसी सड़क से गुजरते हैं but लेकिन all of them उन में से सभी लोग were so irresponsible वो सभी के सभी लोग गयर जिमेदार थे that जो they did not brought remove the stone जिन्हों ने उस पत्थर को हटाने के बारे में सोचा तक नहीं द्यान तक नहीं दिया तो देखें आपर line जो है और कहानी काफी आपको चीजे बता कर बताना चाहती हैं कि उस सड़क पर जो है बहुत सारे लोग जब जाते हैं तो वो उसको हटाने के बारे में उस पत्थर को हटाने के बारे में नहीं सोचते हैं और उससे साइड हो करके वो चले जाते हैं तो हम लोग ने पीछे पड़ा की अंत में राजा ने अंत में राजा ने बुलाया अपने राज दरबार के सभी लोगों को राजा ने बुलाया और उनसे कहा राजा ने कहा उनसे लोगों से कि चलो इस पत्थर को सड़क पर से हटाते है अब देखी तो जब राजा ने कहा तो पीपल वर स्टंड स्टंड का मतलब होता है यहां पर आशेर हो जाना या सॉक्ड हो जाना मतब चकित हो जाना लोग देख करके चकित हो गए देखिए पीपल वर स्टंड लोग चकित हो गए तो सी देख करके गोल्ड कॉइन सोने की सीके को इन दे पिट उस गढ़े में वेन दे रोल्ड रोल्ड का मतलब बता है पलट देना मतलब वहां से जब उस पत्थर को हटाया गया या पलट दिया गया तो वो जो लोग थे उस राज दरबार के जो लोग थे यह देख करके बहुत हैरान हो गए कि उस गढ़े में से सोने की सीके को निकाला गया ठीक ना लुक तब देखिए राजा कहते हैं कि लुक देर वर गोल्ड कॉइंट अंडर दा स्टोन राजा कहते हैं कि देखो देर वर गोल्ड कॉइंट अंडर दा स्टोन इस पत्थर के नीचे सोने हैं इस सोने के सीके हैं बट लेकिन नो वन लेकिन कोई भी ब्यक्ति broader to remove the stone इस पत्थर को हटाने के बारे में सोचा तक नहीं इसलिए no one कोई भी बैक्ति डिजर्ब इस गोल्ड इस सोने को रखने के योग्य नहीं है ठीक न? या इसको पाने के योग्य नहीं है राजा उन्हें समझाते वे कहते हैं कि देखो इस गड़े के नीचे सोना है सोने के सिक्के हैं और तुम में से किसी ने भी इस पत्थर को हटाने की कोशिस नहीं की है इसलिए यहां पर देखो सोने का सिक्का है और या अब तुम में से किसी को नहीं दिया जाएगा had you been responsible यदि तुम जिम्हेदार होते remove the stone और इस पत्थर को हटाते the gold coin would have been your तब ये जो सोने के सिक्के हैं वो तुम्हारे हो सकते थे या तुम्हारे हो जाते ठीक ना राजा कह रहा है कि यदि तुम लोग जिम्हेदार बैकती होते तुम लोग इस पत्थर को हटाते और जब तुम लोग इस पत्थर को हटाते तो वो सोने के जो सिक्का है वो सुने के जो सिक्के हैं वो तुम लोग को मिल जाता और वो तुम्हारे हो जाते the king side राजा ने कहा his people अपने लोगों से मतलब यही बात जो है राजा ने अपने लोगों से कहा the king ordered his wajir राजा ने अपने wajir को आदेश दिया to take gold coins my palace कि वह इन सोने के सिके को मेरे महल लेकर आए after hearing this मतलब इसको सुनने के बाद people feel sammed लोगों ने सरमेंदगी महसूस की and so far और इसके लिए अपने आपको काफी अच्छा में महसूस किया कि कास हमने ऐसा किया होता तो आज हमारे पास सोने की सिक्के होती and promised और उन्होंने अपने आप से वादा किया to be a responsible citizen कि हम अब से एक जिम्मेदार नागरिक बनेंगे हम अपने जिम्मेदारियों से पीछे नहीं हटेंगे ठीक ना तो इस तरह से जो है राजा ने उन्हें एक सीख सिखाई जिसकी वाद से वो जो लोग थे उन्होंने अपने आप में सपत लिया कि वो जो है अब एक जिम्मेदार व्यक्ती बनेंगे तो फ्रेंट्स मैंने काफी इसे डिटेल में समझाया है और इसमें किसी भी तरह की कोई भी समस्या नहीं होगी तो फ्रेंट्स अब मिलते हैं इसकी अगले लेसन में वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगा बहुत बहुत धन्यवाद